हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। अगर आप नए हो, आपको vocab में कुछ भी नहीं आता, तो आप बड़ी आसानी से सीख लोगे vocab को, क्योंकि हम इसमें नए नए टेक्निक्स यूज करते हैं। कौन से टेक्निक यूज करते हैं? तो Mnemonics टेक्निक। तो ये चीज़ आपने पहले भी पढ़ी होगी, बहुत जगह देखा होगा Mnemonics टेक्निक, लेकिन हम इसके साथ साथ नया क्या करते हैं, तो हम इसमें नया करते हैं पिक्चर टेक्निक का यूज करते हैं, या फिर आपको जो भी vocab के वर्ड्स हैं उसको एक इंसिडेंट या स्टोरी के फॉर्म में आपको याद करवाने की कोशिश करता हूँ, ताकि जब exam में जाओ वहाँ पे जब आपको क्वेश्चन दिखे vocab का, तो आपको अचानक से स्ट्राइक हो जाए कि सर ने ये क्वेश्चन या ये इमेज या ये Mnemonics के साथ बताया था, तो चीज़ें आपको लंबे समय तक याद रहेगी और आप exam में गलती ना करोगे, ठीक है। और इसमें सिर्फ हम vocab डिस्कस ही नहीं करते हैं, इसका प्रैक्टिस भी करते हो। और प्रैक्टिस किससे करते हो? तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, ताकि ये रिलेवेंट हो, ठीक है। जो आप पढ़ रहे हो वो रिलेवेंट हो। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी आपके तैयार हो जाते हैं साथ के साथ, तो अलग आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के लिए भी कुछ नहीं करना पड़ता है, ठीक है। और इसमें सिर्फ vocab की बात नहीं करते, इंपॉर्टेंट english grammar के रूल्स भी डिस्कस कर लेता हूँ, जिसके हेल्प से आप english grammar का भी अच्छे से आप क्वेश्चन पार्ट कर पाओ, ठीक है। vocab के तो कर ही लोगे, फिर से ग्रामर के भी आप कर पाओ, ठीक है। तो हमारा ये क्लास डेली 5 पी एम पे होता है, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे को स्पेशल क्लास होती है, जो आप टॉपिक कमेंट करते हो मैं उस पर शॉर्ट ट्रिक्स या फिर उन्हें समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आज का पहला वर्ड। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है कैरोज। कैरोज मतलब क्या होता है? खान पान कर आनंद मनाना, ठीक है। मतलब क्या है कि पार्टी करना, ठीक है। रेव, बिंज, ये सब क्या है? कैरोज के सिनोनिम्स है, ठीक है। फ्रोलिक, क्वैफ, ये भी क्या है? सिनोनिम्स है, ठीक है। आप इसको याद कैसे करोगे? कार आ रहा है ना यहाँ पे और यूज हो रहा है, तो कार को जब आप जीरो है मतलब कि कभी यूज नहीं हुआ, ओ को आप जीरो मान लो, ठीक है। तो कार का क्या यूज कर रहे हो आप? फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हो, मतलब क्या है कि कार नहीं है। जब आप कार नहीं होती तभी तो फर्स्ट टाइम यूज करोगे। तो जब फर्स्ट टाइम यूज करते हो तो दोस्तों को क्या देना पड़ता है? पार्टी, ठीक है। तो पार्टी में करते क्या हो? खान पान करके आनंद मनाते हो, ठीक हो। खाना पीना होता है अच्छा, उसी को आनंद मनाते हो, ठीक है। तो कैरोज का आप ऐसे याद रखना कि कार का फर्स्ट टाइम यूज हुआ है, ठीक है। तो हमें क्या मिला है? पार्टी मिला है दोस्त की तरफ से, ठीक है। इसके Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा फास्ट, स्टारवेशन, ठीक है। स्टारवेशन मतलब क्या होता है? भूखमरी, जिसे खाना पीना ना मिल रहा हो। फास्ट में भी क्या होता है, उपवास में भी हम खाना को त्यागते हैं, खाना नहीं खाते, ठीक है। तो ये इसके Antonyms है, आप ध्यान रखना। अगर ये चीज क्लियर हो गई होगी तो हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट वर्ड की। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है कैजुअल, ठीक है। कैजुअल मतलब क्या होता है? आकस्मिक, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो अनौपचारिक रूप से, ठीक है। कैजुअल को बोलते हैं अनौपचारिक भी बोलते हैं, ठीक है। जैसा कि आपका कैजुअल ड्रेस होता है, ठीक है। आप डेली डेली नहीं पहनते हो उसको, ठीक है। कभी कभी पहनते हो, जब पार्टी वियर करते हो तब पहनते हो, ठीक है। ओकेजनल, रिलैक्स, फ्रेंडली, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। कैजुअल है मतलब ओकेजनल है, ठीक है, कभी कभी आप यूज करते हो, डेली नहीं करते हो, ठीक है। एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे फॉर्मल, जो आप डेली करते हो, ठीक है, सीरियस, ये सब क्या है इसके एंटोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आपको ये चीज पिक्चर से क्लियर हो जाएगी कैजुअल, और आप ऐसे भी कैजुअल ड्रेस पढ़े ही होंगे, ठीक है, जब आप स्कूल में जाते होगे तो फॉर्मल इनफॉर्मल भी पढ़ा होगा, तो वहां से चीजें आपको याद होंगी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कैटास्ट्रोफ। कैटास्ट्रोफ मतलब क्या होता है? तबाही, आपदा, ठीक है, क्लैमिटी, ट्रेजेडी, डिजास्टर, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। अगर आपको पता हो, अगर आपने कैट रखा हो पेट, ठीक है, तो वो क्या करती है, हमेशा हर जगह तबाही मचाते रहती है। कैट का आदत होता है कि आप कोई भी चीज रख दो तो उसको शांत से नहीं रहने देगी, उसको गिराना उसका पहला काम होता है। जैसे मान लो ऐसे पेन रखा है आपके पास, कैट होगी, टेबल पे रखा हो, वो आएगी और पैर से मार के इसे गिरा देगी, ठीक है। तो क्या होता है, तबाही मचाते रहती है, आपके सामान को इधर से उधर करते रहती है। तो आप कैट से याद रखना कि कैट जो होती है बहुत ही चंचल होती है और तबाही मचाती है, ठीक है। तो कैटास्ट्रोफी उसी से बना है, तबाही या आपदा, ठीक है। चलिए एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा सक्सेस, गुड लक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है कैवॉट। कैवॉट मतलब क्या होता है? कूदना, जंप, स्कीप, डांस, प्ले, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। कैवॉट, अब जब जंप करना मतलब कूदते हो, तो अगर आप स्किप करते हो, स्कीपिंग आपने सुना ही होगा, रस्सी कूदते हो तो उसमें भी क्या होता है, कूदना पड़ता है। डांस करते हो तो बहुत सारे स्टेप होते हैं जिसमें आपको जंप करना पड़ता है, तो उसमें भी कूदना होता है। जब आप खेलते हो तो दौड़ते भी हो, कूदते भी हो, ठीक है। तो ये सब इसके इसी से सिनोनिम्स बने हैं, ठीक है। अब कैवॉट का मतलब याद रखना, ठीक है। कभी भी आप शांति से नहीं रहते, मतलब क्या करते हो, कूद फान मचाते हो, ठीक है। बच्चे लोग को देखना कि क्या करते हैं, हमेशा कूद फान मचाते रहते हैं, ठीक है। तो कैवॉट से आप याद रखना बच्चे लोग को, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो हो जाएगा डिप्रेस्ड, लेजी, लेथार्जिक। और जब आप डिप्रेस्ड हो तो क्या हो जाओगे, आलसी हो जाओगे, ठीक है। तो कोई भी काम नहीं करोगे, कूदोगे क्या, आप चलना भी पसंद नहीं करोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है सेरेमोनियल। सेरेमोनियल मतलब क्या है, शिष्टाचार युक्त, ठीक है, फॉर्मल, ठीक है, फॉर्मल, रिचुअल, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। आप किसी सेरेमनी में जाते हो, ठीक है, तो आप क्या करते हो, वहां पे अच्छा व्यवहार करते हो, ठीक है, शिष्टाचार युक्त रहते हो, ताकि लोग कहे कि आप बहुत ही अच्छे पर्सन हो, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि सेरेमनी में जाओ हो हंगामा हल्ला चिल्ला कर रहे हो तो लोग आपको अच्छा व्यक्ति नहीं समझते। तो सेरेमनी में जा रहे हो तो शिष्टाचार युक्त हो गए, ठीक है। तो सेरेमोनियल मतलब शिष्टाचार युक्त, ठीक है। एंटोनिम्स हो जाएगा इनफॉर्मल, कैजुअल। इनफॉर्मल मतलब क्या होता है, अनौपचारिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है हमारा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन होता है। तो आज का जो पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है वो है बैस्क। बैस्क मतलब क्या है, मजा लेना, ठीक है। किसी के बारे में बुरा बुरा कह रहे हो, उसकी फिरकी ले रहे हो, आस्क कर रहे हो, ठीक है। कोई बुरी बात जो होती है उसका वही आस्क कर रहे हो आप उससे, तो क्या कर रहे हो आप, मजा ले रहे हो उसके, ठीक है।
तो बेस्ट आप ऐसे याद कर सकते हो बी से कि कुछ इसका बुरी बात है, बुरे लक्षण है, या फिर वो क्या बोलते हैं उसको हकला के बोल रहा है तो आप उससे मजे ले रहे हो, तो ये भी हो जाता है बास्क मतलब, ठीक है। Revel in and make the most of something pleasing, ठीक है, किसी की कोई भी चीज रिवेल कर दे रहा हो और उसका मजाक बना दे रहे हो, तो क्या हो रहा है, मजा ले रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बेलिकोज। बेलिकोज कौन होते हैं, लड़ाकू। ये मैंने आपको करा रखा है, कहाँ कराया है तो एंटोसिनोर में कराया प्रीवियस के कुछ क्लास में, ठीक है, तो वहां पे भी आपको बताया था बेलिकोज, ठीक है। और किसी के पेट में कुछ बोझ हो रहा है, ठीक है, कुछ दर्द हो रहा है या भी कुछ छुपा नहीं रहता है, ठीक है, उसके बेली में, तो क्या करता है वो लड़ लेता है, लड़ाकू पर्सन होता है, उसके पेट में चैन नहीं होता है, ठीक है, तो हमेशा दूसरों से लड़ता रहता है, ठीक है। A person who is fond of fighting, ऐसा व्यक्ति जो दूसरे से लड़ने के लिए उत्सुक रहता है, हमेशा उसे लड़ाई झगड़ा करना पसंद होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बेनिफैक्टर। ये भी मैंने आपको पढ़ा रखा है और ये हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में भी डिस्कस कर रखा है। तो बेनिफैक्टर कौन होता है, दान देने वाला, ठीक है, एक बेनिफिशरी भी होता है, ठीक है, बेनिफैक्टर भी पढ़ा है और बेनिफिशरी भी पढ़ा है, ठीक है। तो बेनिफैक्टर कौन होता है, जो दान देता है, ठीक है, one who helps people by giving them money और अदर एड, ठीक है, ऐसा व्यक्ति जो किसी भी, अ, दूसरे पर्सन को क्या करता है, पैसे दे के हेल्प करता है या फिर किसी दूसरे वस्तु से हेल्प करता है, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं बेनिफैक्टर, दान देने वाला। चलिए ये वर्ड क्लियर हो गया हो तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बेनिफिशियरी। लो वो वर्ड आ ही गया जिसकी मैंने जिक्र की थी। तो बेनिफिशियरी क्या होता है, लाभार्थी, ठीक है। बेनिफैक्टर जो पैसा देता है, ठीक है, और बेनिफिशियरी जो उसको लेता है, ऐसा पर्सन जो आपसे ले पैसा, आप उसको कोई हेल्प दो या फिर पैसा दो, तो जो आपसे लेता है वही होता है बेनिफिशियरी, ठीक है। A person who gains as a result of something, वही होता है बेनिफिशियरी, ठीक है। अब देख लो कि बेनिफैक्टर कौन होता है, जो देता है, और जो लेता है उसे क्या कहते हैं, बेनिफिशियरी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है बेयरफेट, बेरेफ्ट है। बेरेफ्ट मतलब क्या होता है, अभाव से या दुखी। ये वर्ड मैंने आपको एंटोसिना में बताया था कि आपने तारे जमीन पे मूवी देखी होगी तो इस बेचारे को माँ का प्यार नहीं मिल पाता, तो उससे वंचित रह जाता है, ठीक है। डिप्राइव्ड ऑफ और लैकिंग ऑफ समथिंग, ठीक है, किसी भी चीज से वंचित हो जाना या किसी भी चीज का अभाव ही करता था बेरेफ्ट, ठीक है। आप देख पा रहे हो इसके मॉम डैड डेड हो चुके हैं, ठीक है, तो ये मॉम डैड के प्यार से क्या है, बेरेफ्ट है, अभाव में, ठीक है, वंचित रह गई है, ठीक है। आप इस पिक्चर को याद रखना, आपको चीजें क्लियर हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है ईडियम एंड फ्रेज के सेशन आते हैं, तो आज का जो पहला ईडियम है वो क्या है, एज क्लियर एज बेल। मतलब क्या है, बहुत ही स्पष्ट। और घंटी बजती है तो घंटी की आवाज आपको क्या होती है, साफ साफ सुनाई देती है, ठीक है, रेडली अंडरस्टूड, ठीक है, साउंड के लिए है कि रेडली अंडरस्टूड होता है, बहुत ही स्पष्ट। घंटी बजेगी तो आप फैमिलियर होते हो कि ये किसकी आवाज है, तो घंटी की आवाज है। इसमें आप कोई दो राय नहीं होते कि आपको लगे कि कुछ और की आवाज है, घंटी की ही लगती है। तो क्या होता है, वो बहुत ही स्पष्ट आता है, तो इसलिए बोलते हैं एज क्लियर एज बेल, ठीक है। अगर आपको कोई भी चीज आसानी से समझ आ जाए तो उसको बोलते हैं एज क्लियर एज बेल, या फिर कोई भी चीज बहुत ही स्पष्ट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एज क्लियर एज मड। ये मैंने कल आप लोगों को होमवर्क दिया था, ठीक है, आप लोगों ने आंसर किया है कमेंट बॉक्स में, लेकिन आपने उस टाइम लिमिट में नहीं किया जो मैंने आपको दिया था कि 5:30 से लेकर 10 बजे तक, तो मैंने आपके कमेंट को इंक्लूड नहीं कर पाया हूँ, ठीक है। लेकिन आप लोगों ने कमेंट किया है, सही सही आंसर किया है, इम्पॉसिबल टू अंडरस्टैंड, ठीक है। अगर आप कीचड़ को देखो तो कीचड़ कितना आपको साफ दिखता है, अगर कीचड़ के नीचे कोई भी चीज दब जाए तो क्या होगा, आपको समझ में आएगा चीज नहीं आएगा, वो चीज नहीं दिखेगा, ठीक है। तो एज क्लियर एज मड कहने का तात्पर्य होता है कि जिसको समझना असंभव है, ठीक है, इम्पॉसिबल टू अंडरस्टैंड। अगर आपके बॉस, आप अगर आप कहीं जॉब करते हो, आपके बॉस कुछ लंबा भाषण देते हो तो आप हमेशा यस बॉस यस बॉस कर देते हो कि हाँ हाँ क्लियर हो गया, जैसे मड क्लियर हो जाता है, ठीक है। मतलब कि समझ में नहीं आई फिर भी क्या बोल देते हो कि हाँ समझ में आ गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है as daft as a brush, मतलब क्या है, बेहद मूर्खतापूर्ण, ठीक है, एक्सट्रीमली सिली। जो चीज बहुत मूर्खतापूर्ण हो उसी को बोलते हैं एज डेफ्ट एज ब्रश, ठीक है। देखो daft as brush cancer patient care, ठीक है, अगर किसी भी कैंसर पेशेंट का केयर करना, ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे इसको रिलेट किया गया है कि अगर वो ठीक नहीं होने वाला है फिर भी आप उसके पीछे पड़े हो तो ये आपका मूर्खतापूर्ण प्रयास होगा, ठीक है। तो as daft as a brush आप याद रखना, इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली सिली, ठीक है, बेहद मूर्खतापूर्ण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एज फिट एज फिडल, मतलब क्या होता है, बहुत अच्छे स्वास्थ्य में, ठीक है, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी, ठीक है। एज फिट एज फिडल मतलब होता है स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी। आप देख पा रहे हो इस पर्सन को, ये क्या है, बहुत ही फिट है, और ये इसके अपोजिट है, बहुत ही सुस्त है, लेथर्जिक पर्सन है, ठीक है। और ये क्या है, एज फिट एज फिडल है। आप देख पा रहे हो इस गिटार को कितना फिट है बजाने के लिए, ठीक है, इसके डोले सोले भी आगे हैं, ठीक है। He has recovered from illness and now as fit as fiddle, ठीक है। आपको सेंटेंस में ही बता दिया कि कैसे यूज करना है ईडियम को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ईडियम कह रहा है एज हार्ड एज नेल, मतलब क्या है, भावनाहीन। अगर आप नेल देखो, कील को देखो तो बहुत हार्ड होता है, ठीक है। अगर कील में कोई भावना होती तो उसको जो हम हैमर मारते तो फिर बेचारे की आह निकलती, ठीक है, लेकिन कोई भावना नहीं होती है और आराम से अंदर चला जाता है जहां भी हम इसको इंसर्ट करते हैं, ठीक है। Emotionless, unrelenting, to have no feeling, ठीक है। एज हार्ड एज नेल का मतलब है जिसके में भावना ही ना हो, इमोशनलेस हो, अनरिलेंटिंग हो, हैव नो फीलिंग, कोई भी फीलिंग ही ना हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हमारा एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम बोलते हैं भानुमति का पिटारा है, जिसको की लेके जाते हैं फिर ओपन करते हैं, तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप हमारे साथ बने होंगे रेगुलर क्लास में तो आपको पता होगा उसमें से क्या निकलता है। अगर आप न्यू हो तो मैं आपको बता दूं उसमें से क्या निकलता है। तो हंड्रेड गोल्डन रूल्स किस चीज के, तो english grammar के। तो उसका यूज कहाँ आता है, तो उसका हम यूज करते हैं एरर detection वाले क्वेश्चन हो, सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले क्वेश्चन हो, उनको सही करने के लिए, हम उसमें गलतियां ढूंढ पाए ताकि हम उन्हें सही कर पाए, ठीक है। तो हम एक साथ सौ रूल डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि क्लास बहुत लंबी हो जाएगी और समझना भी मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, डेली अपने क्लास में एक एक रूल डिस्कस करते हैं ताकि आप उस रूल को आसानी से समझ लो, उस पर बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो ताकि चीजें क्लियर हो जाए और जब exam में जाओ तो आप गलती ना करो वहां पे, ठीक है। तो अभी तक हमने अट्ठाईस क्लास की है तो अट्ठाईस रूल्स भी डिस्कस कर लिया, आज ट्वेंटी नाइन्थ रूल्स है, ठीक है। तो देखते हैं कि क्या है। तो क्या कह रहा है आज का रूल कि an infinitive should be in present tense, ठीक है। कोई भी इन्फिनेटिव हो वो प्रेजेंट Tense में होना चाहिए, unless it represent an action prior to that of the governing verb, ठीक है। कब नहीं होना चाहिए, ठीक है, अगर कोई इन्फिनेटिव है तो वो हमारा प्रेजेंट Tense में होना चाहिए, unless it represent an action prior to that of governing verb. जो गवर्निंग वर्ब है, मेन वर्ब बोल सकते हो, उसके प्रायर में जब तक ना आए तब तक हम उसे प्रेजेंट Tense में ही लिखेंगे किसी भी इन्फिनेटिव को, ठीक है। तो आप देख सकते हो सेंटेंस आपको क्लियर होगा कि I should have liked to have gone there, ठीक है, मेन वर्ब यहाँ पे नहीं है, ठीक है, तो लाइक्ड टू हैव गोन, ठीक है। तो आपको पता है कि टू क्या है, इन्फिनेटिव है, तो इन्फिनेटिव के बाद अभी पढ़ा है कि प्रेजेंट Tense में होना चाहिए, लेकिन ये प्रेजेंट में है नहीं तो इसको प्रेजेंट में बनाएंगे। तो राइट क्या हो जाएगा हमारा correct sentence, I should have liked to go there, ठीक है, गो हमारा प्रेजेंट Tense में है, ठीक है। तो I should have like to go there. आप याद रखना कि इन्फिनेटिव जो होता है मोस्टली प्रेजेंट Tense में ही यूज होता है, ठीक है, unless it represent an action prior to that of governing verb, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जैसा कि आपको पता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, vocab के सारे क्वेश्चन कर लेता हूँ डिस्कस, ठीक है। तो अभी तक हमने एट दिसंबर के चारों शिफ्ट कर लिए, तो आज हम बात करेंगे नाइन्थ दिसंबर के शिफ्ट फर्स्ट की, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रॉपर ईडियम बताना है, इसके लिए आपको दस सेकंड मिलेंगे, ठीक है। तो आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, ठीक है। क्या है, the activist is working really hard and was determined to dash for this cause. चार ऑप्शन है, keep the wolf from the door, ठीक है, have feet of clay, move heaven and earth, blow his own trumpet.
ठीक है, इसी का टाइम अप हो गया। तो अगर आप बहुत ही हार्ड वर्क कर रहे हो तो हार्ड वर्क के लिए आप क्या करोगे, क्या करोगे? तो मूव हेवन एंड अर्थ, ठीक है। ये होता है कि आप जब कठिन परिश्रम करते हो, कोई भी प्रयास नहीं छोड़ते हो, ठीक है, तो हेवन और अर्थ को मूव कर देते हो। तो ये यहाँ पे प्रॉपर ईडियम आएगा। आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। बहुत ही इजी ईडियम है। सेंटेंस देख के आपको समझ में आ गया होगा कि हार्ड लिखा है, रियली वर्किंग रियली हार्ड, यहाँ से देख के आपको समझ आ गया होगा कि मूव हेवन एंड अर्थ ही यहाँ पे सुटेबल होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो आप ऐसे भी कर सकते हो जहाँ पे आपको ईडियम या फिर कहीं फिल इन द ब्लैंक्स हो, ठीक है, तो आप वहाँ पे मेन चीज याद रखना, मेन चीज देखो वहाँ पे कि क्या एक्शन हो रही है, उससे आपको बहुत चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है केयर का। चार ऑप्शन है, वरी, कंसर्न, डिसरिगार्ड, अटेंशन। बहुत ही इजी वर्ड है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दोगे। दो से तीन सेकंड काफी था, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही एंटोनिम्स होगा, ठीक है, केयर मतलब क्या होता है, देखभाल करना, ठीक है। केयर करोगे तो क्या करोगे उसके बारे में चिंता भी कर सकते हो, ठीक है। वरी मतलब क्या होता है, चिंता करना, ठीक है। किसी की केयर करते हो तो चिंता भी करोगे, ठीक है। इसको बोल सकते हैं एंग्विश, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, ट्रबल बोल सकते हो। अगर आप किसी की चिंता कर रहे हो मतलब क्या हो, परेशानी में हो, चिंता करते करते परेशानी में पहुंच जाओ। तो केयर का ही सिनोनिम्स है क्या, कंसर्न, ठीक है, देखभाल करना। तो इसका सही एंटोनिम्स होगा वो होगा डिसरिगार्ड। डिसरिगार्ड मतलब क्या होता है, अवहेलना करना, जो आपकी केयर ना करे, आपकी बात ना माने, अवहेलना करे आपका। आप इसको बोल सकते हो अनकंसर्न, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, अनकंसर्न बोल सकते हो, और अपैथी बोल सकते हो, ठीक है। ये सब आप इसके सिनोनिम्स बोल सकते हो। और एक और है डम्प्स, ठीक है। अटेंशन मतलब आपको पता ही है, ध्यान खींचना किसी का भाई ध्यान, नोटिस, ठीक है, रिगार्ड, ये सभी क्या है इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, पुट हिज फुट डाउन, ठीक है। चार ऑप्शन है, agree to reconsider, refuse to yield, did not run, stamped his foot down, ठीक है। आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का, ठीक है। तो आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया होगा, ठीक है। अगर नहीं किया हो तो एक दो सेकेंड और ले लो, लेकिन आपको ये चीज़ क्लियर होगी, ठीक है। मुझे लग रहा है आप लोगों ने आंसर कर दिया हो तो मैं इसका राइट आंसर बता दूं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, रिफ्यूज टू यील्ड, ठीक है। अगर आप अपने पैर, आप मान लो कि कोई काम कर रहे हो, आप भीख मांग रहे हो, ठीक है, बेग्ड कर रहे हो, तो बेग करने के लिए आपको हमेशा चलते रहना पड़ेगा, कभी यहाँ कभी वहाँ। लेकिन आप अपने फुट को डाउन कर दे रहे हो, एक जगह पे रुक जा रहे हो, तो क्या करो, आप रिफ्यूज कर दे रहे हो यील्ड करने से कि अब मुझे अब आगे कोई काम नहीं करना, अब और नहीं कमाना है, ठीक है। तो यही होगा रिफ्यूज टू यील्ड। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है एबंडेंट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, प्रोलॉन्ग, साइक्लोनिक, एम्पल, इंटरमिटेंट, ठीक है। बड़ी आसानी से आप इसे एलिमिनेशन मेथड से भी कर लोगे और ये इजी वर्ड भी है, आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा, ठीक है। और मैंने भी बता रखा प्रीवियस बहुत सारे क्लास में सिनोनिम्स में, Antonyms में इसके कॉमन वर्ड, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट सिनोनिम्स है, आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा, तो वो क्या हो जाएगा, एम्पल, प्रचुर होता है। अबंडेंट मतलब एम्पल, प्रचुर मात्रा में, आप इसको बोल सकते हो लस, रिच, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स है। और क्या बोल सकते हो, कोपियस, ठीक है, कोपियस भी बोल सकते हो। प्रोलॉन्ग्ड मतलब क्या होता है, ठीक है, प्रोलॉन्ग्ड मतलब क्या होता है, लंबा, ठीक है, आप इसको लेंदी भी बोल सकते हो, ठीक है, लॉन्ग भी बोल सकते हो, लॉन्ग, लेंदी, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स है। साइक्लोनिक मतलब होता है चक्रवाती, ठीक है, जो चक्रवात आते हैं। इंटरमिटेंट मतलब क्या होता है, इंटरमिटेंट मतलब होता है रुक रुक कर, ठीक है, इंटरमिटेंट मतलब क्या होता है, बीच में रुक जा रहा है, ठीक है, ब्रेक ले रहा है, मतलब रुक रुक कर जो भी चीज होती है उसे भी इंटरमिटेंट कहते हैं, ठीक है। इंटरमिसिव भी बोल सकते हो आप इसको, डिसकंटिन्यूअसली भी बोल सकते हो, जो चीज डिसकंटिन्यू हो, ठीक है, तो इसको आप डिसकंटिन्यूअसली भी बोल सकते हो, रुक रुक कर। चलो इसको मैं लिख देता हूँ, रुक रुक कर, कोई भी चीज अगर रुक रुक कर हो रही है, क्या मतलब है कि इंटरमिसिव है, ठीक है, इंटरमिसिव है, ठीक है, या फिर डिसकंटिन्यू है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना ईगर का, ये भी बहुत ईजी है, एक्सिलरेटेड, अपैथेटिक, सेटिस्फाइड, टेंस्ड, ये सब इसके क्या है, चार ऑप्शंस है। तो आई होप आपने एलिमिनेशन मेथड यूज करके इसको आसानी से कर लिया होगा। अगर आपको इसका सिनोनिम्स नहीं दिख रहा होगा यहाँ पे तो आप एलिमिनेशन भी लगाते तो आसानी से हो जाती, ठीक है। तो आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो मैं इसका राइट आंसर बता दूं, तो इसका जो राइट आंसर है वो है एक्सिलरेटेड। एक्सिलरेटेड मतलब क्या होता है, ईगर मतलब होता है उत्सुक, तो एक्सिलरेटेड मतलब भी होता है उत्सुक, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो एविड, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, अर्नेस्ट भी बोल सकते हो, अर्नेस्ट भी इसके क्या है, सिनोनिम्स है, ठीक है, उत्सुक होता है, इसका मतलब क्या होता है, उत्सुक, ठीक है। चलिए लिख देता हूँ ताकि आपको चीजें क्लियर रहेगी। एपैथेटिक मतलब आपको पता है क्या होता है, उदासीन, ठीक है, एपैथेटिक मतलब उदासीन, इसको आप बोल सकते हो नॉस्टैल्जिक, ठीक है, नॉस्टैल्जिक बोल सकते हो और इंडिफरेंट बोल सकते हो, ठीक है, इंडिफरेंट भी बोल सकते हो और क्या बोल सकते हो, फ्रीजिड भी बोल सकते हो, ठीक है। एक वर्ड होता है फ्रीजिड, इसका भी मतलब होता है उदासीन, ठीक है। सेटिस्फाइड आपको पता ही, संतुष्ट, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो संतुष्ट, और क्या बोल सकते हो, कॉन्टेंडेड, ठीक है। टेंस्ड आपको पता ही है, तनाव में रहना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। वर्ड है अ बैटल और एनीथिंग इन्वॉल्विंग और कॉजिंग मच ब्लड से, ठीक है। चार ऑप्शन है, इनएफेबल, ऑटोक्रेसी, रेड टेपिज्म, सैंग्विनरी, ठीक है। आई होप आप लोग एलिमिनेशन से भी कर पा रहे होंगे, आपको ये चीज पता भी होगी, आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। ये बहुत बार आ चुका है ssc में, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सैंग्विनरी। सैंग्विनरी मतलब क्या होता है, ठीक है, तो इसका मतलब होता है सांपग्रस्त, ठीक है। किसी को आपने सांप दिया मतलब क्या, बहुत सारा बैटल में क्या हो रहा है, इन्वॉल्व में बहुत सारा ब्लड सेट बह रहा है, मतलब शापित है वो चीज, ठीक है। अब बैटल और एनीथिंग इन्वॉल्विंग और कॉजिंग मच ब्लड सेट, उसी को बोलते हैं सैंग्विनरी, ठीक है, शापित, सांपग्रस्त, ठीक है। आप इसको, इसका हिंदी होता है। और बाकी चीज जो है इनएफेबल, ऑटोक्रेसी, रेड टेपिंग, ये सब मैं वन वर्ड में आगे डिस्कस कर दूंगा। और ऑटोक्रेसी मैंने कर रखा है ऑलरेडी, ठीक है, और बाकी ये दोनों मैं आगे करूंगा, इसलिए यहाँ पे इसको छोड़ रहा हूँ। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है कंसील्ड का, ठीक है, ये भी इजी है, चार ऑप्शन है, बोरोड, स्नैच, सेपरेटेड, डिस्गाइज। तो आपको मीनिंग पता होंगी तीन वर्ड का भी, तो आप आसानी से एलिमिनेट कर पाओगे, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है, आप लोगों ने एलिमिनेशन भी लगा लिया होगा या आपको आती होगी तो आपने इसका आंसर कर दिया होगा। सिनोनिम्स बताना है, तो कंसील्ड का जो सिनोनिम्स है सही सिनोनिम वो है डिस्गाइज। कंसील्ड मतलब क्या होता है, गुप्त, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो गुप्त, जो छुपा हो, ठीक है, या आप इसको बोल सकते हो क्रिप्टिक, ठीक है, क्रिप्टिक भी बोल सकते हो आप, और क्या बोल सकते हो, क्रिप्टिक के साथ ही हिडन भी बोल सकते हो, ठीक है। बोरोड मतलब क्या होता है, किसी से उधार लेना, उधारी या लोन, ठीक है। स्नैच मतलब क्या होता है, छीन लेना, ठीक है, जैसे चेन वगैरह स्नैच कर लेते हैं ना, छीन लेते हैं। सेपरेटेड मतलब अलग अलग करना है, ठीक है, पार्टेड, डिवाइडेड, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो पार्टेड या डिवाइडेड, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, एज हाई एज काइट, ठीक है, पतंग के इतना ऊंचा आप देख पा रहे हो, आपके रेफरेंस के लिए मैंने ये पिक भी लगा दी है, तो आप इसे देखना और बताना। आपको कब से कब तक करना है, 5:30 पी एम जब क्लास ओवर हो जाती है से लेकर 10 पी एम सेम डे, तब मैं आपके कमेंट को इंक्लूड कर पाऊंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में, अन्यथा मैं नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, ठीक है। कमेंट में जरूर बताएं कि कैसा लगा, और आप कमेंट में अपने स्कोर भी करो, कमेंट करो और क्वेश्चन का आंसर भी करो, ठीक है। और क्या-क्या आपके सजेशन है वो भी बताओ कि नेक्स्ट वीक में, इस वीक के लास्ट में वीकेंड में सैटरडे को कौन से टॉपिक का आपको क्लासेस चाहिए, ठीक है। और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो जिन्हें कम टाइम में अच्छे क्लास चाहिए, जिसमें आप vocab भी डिस्कस कर लो, प्रैक्टिस भी कर लो और english के इंपॉर्टेंट ग्रामर के रूल्स भी डिस्कस कर लो, तो उन्हें आप जरूर से जरूर शेयर करना, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे हमारी वीडियो, जैसा मैं वादा करता हूँ कि 25 से 30 मिनट की होती है, तो अभी आपके घड़ी में हो सकता है 25 मिनट या 26 मिनट ही हो रही होंगी, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।